अस्सलाम वालेकुम। Radioisotopic dilution method, इस टॉपिक को आज हम डिस्कस करेंगे। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एनालिसिस है। सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट बात, radioisotopic dilution method किस काम के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसको हम यूज़ कर रहे होते हैं क्वांटिटेटिव एनालिसिस के लिए। किसके लिए इस्तेमाल करते हैं? It is used, it is used for quantitative analysis, quantitative analysis, quantitative analysis. इसमें हम क्या करते हैं, किसी भी चीज़ की क्वांटिटी को मालूम करने के लिए, मैस को मालूम करने के लिए ये एनालिसिस इस्तेमाल कर रहे होते हैं। अब इसको देखो, मैंने लिखा जी radioisotopic dilution method of analysis, यानी ऐसा तरीकाकार है जिसमें हम कोई रेडियो एक्टिव एलिमेंट यूज़ करते हैं। अब याद रखिएगा, रेडियो एक्टिव एलिमेंट कौन से होते हैं? Radioactive element, active elements, radioactive elements ऐसे एलिमेंट्स होते हैं जो खुद ब खुद रेडिएशंस को एमिट करते हैं। मैं सिर्फ अभी रेडियो आइसोटोपिक की एक्सप्लेनेशन कर रहा हूँ। रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स कौन से होंगे? Which emit radiation, which emit radiation, emit radiation, जो रेडिएशंस को खारिज करते हैं। अब रेडिएशंस कौन कौन से हो सकती हैं? रेडिएशन किसी भी तरह की हो सकती है। रेडिएशन में भी आपकी अल्फा रेज हो, में भी रेडिएशन बीटा रेज हो, में भी रेडिएशन गैमा रेज हो, इनमें से कोई भी रेडिएशन को एमिट करता है। सही है। डाइल्यूशन का मतलब क्या होता है? डाइल्यूशन का मतलब होता है पतला करना। सही है। अगर कोई चीज़ आपकी कंसनट्रेटेड है, अब देखो आपने सिंपल सी एग्जांपल मैं देता हूँ। मैं कहता हूँ मेरे पास ये एक मोलर सोल्यूशन है एन ए सी एल का। किसका? एन ए सी एल का एक मोलर सोल्यूशन है, वन मोलर सोल्यूशन। सपोज कर रहा हूँ, मैं कहता हूँ इसको थोड़ा सा पतला कर दूँ, तो आप क्या करते हो, इसमें पानी डाल देते हो। जब वाटर डालोगे तो यहाँ पे क्या होगा, एन ए सी एल की क्वांटिटी थोड़ी सी कम हो जाएगी सॉल्वेंट की निस्बत। आपके यहाँ पे सॉल्यूट होगा एन ए सी एल, सॉल्वेंट होगा पानी, क्योंकि पहले भी इसके अंदर पानी डाला होगा। अब आप क्या कर रहे हैं, मजीद वाटर डाल रहे हो इसको पतला करने के लिए, यानी कि वाटर की मिकदार ऐसा ऐसा बढ़ती जा रही है, जबकि एन ए सी एल की मिकदार और सॉल् यानी एन ए सी एल की मिकदार अगर देखा जाए तो कांस्टेंट रहती है, लेकिन सॉल्वेंट के मुकाबले में एज कंपेरेंस देखा जाए तो कम होती जा रही है। मतलब पहले सपोज करता हूँ, सपोज करता हूँ हमारे पास सौ मॉलिक्यूल वाटर के थे तो एक मॉलिक्यूल एन ए सी एल का था, यानी डाइल्यूट था पहले भी वन मोलर। अब मैंने क्या किया है, हज़ार मॉलिक्यूल इसके कर दिए और आपका एन ए सी एल का एक ही रहा, यानी वाटर और ऐड कर दिया, मतलब इसके कंपैरिजन में ये अब कम हो गई है। पहले सौ के मुकाबले में एक था, अब हज़ार के मुकाबले में कम है। सही है। तो ये सिंपल सी बात आपने याद रखेंगे। डाइल्यूशन क्या होता है, किसी चीज़ को पतला कर दिया जाए। अब ऐसा मेथड है जिसमें कोई भी हम एलिमेंट जिसका एनालिसिस करना चाहते हैं उसमें रेडियो आइसोटोप डाल देते हैं।
डालने के बाद उसमें क्या होता है, उसमें डाइल्यूशन हो जाती है। डाइल्यूशन होने के बाद हम उसमें रेडियो एक्टिव जो कि अल्फ़ा बीटा या गैमा रेडिएशन एमिट करता है उसका एनालिसिस करते हैं। एनालिसिस करने के बाद हमारे पास रिजल्ट आ जाता है। अच्छा, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्या है, क्वांटिटेटिव एनालिसिस, यानी कि हम इस एनालिसिस से किसी भी चीज़ की अमाउंट का पता लगा सकते हैं। क्या कर सकते हैं, किसी भी शय की अमाउंट का पता लगा सकते हैं। सही, चलो यही बात मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, definition proper. The analysis, the analysis, ये ऐसा एनालिसिस है इन विच, जिसमें, in which amount of a substance is determined, amount of analyte कर लो, एनालाइट इज डिटरमाइंड, जिसमें हम अमाउंट एनालाइट की मालूम कर रहे होते हैं, डिटरमाइंड बाय यूजिंग, किसको इस्तेमाल करते हुए, by using radio isotope, radio isotopes, radio isotopes को इस्तेमाल करते हैं और किसी भी एनालाइट की अमाउंट का पता लगा लेते हैं। इसको हम नाम दे रहे होते हैं radioisotopic dilution method. अगर इसकी टाइप्स देखी जाए, बात कर लेते हैं अब टाइप्स की। इसकी बेसिकली चार टाइप्स हैं। कितनी टाइप्स हैं? चार। सबसे पहली type direct isotopic dilution method. सबसे पहली टाइप क्या है? Direct isotopic dilution method, dilution method, ये पहली टाइप है। इसके बाद सेकंड नंबर पर हमारे पास आ जाता है inverse isotopic dilution method, inverse isotopic, isotopic dilution method, ये हमारे पास सेकंड टाइप है। नाम याद रखते जाइएगा, इनवर्स isotopic dilution method. इसके बाद जो थर्ड टाइप है यह है double isotopic dilution method. Double में क्या करते हैं, डायरेक्ट और इनवर्स दोनों को मिला के हम यूज़ कर रहे होते हैं किसी भी कंपाउंड का एनालिसिस करने के लिए। Double isotopic dilution method, dilution method. और इसके बाद लास्ट में हमारे पास आ जाता है वह है modified isotopic dilution method, modified isotopic dilution method, isotopic dilution method, dilution method. लो ये हमारे पास इसके टाइप्स हैं। बस सिंपल सी बात आपने याद रखनी है कि हमारे पास चार टाइप है, हर एक टाइप को इंशाअल्लाह ताला डिस्कस करेंगे। चलो सबसे पहले टाइप है हमारे पास direct isotopic dilution method. Heading दे दो, direct, direct isotopic, isotopic dilution method, dilution method. अब सबसे पहले एक सिंपल सी बात याद रखिएगा, इसमें जो एनालाइट होता है, मैं दो बातें लिखूंगा, अगर ये बातें आपके जहन में बैठ जाती हैं तो समझ लें कि इस टेक्निक का आपको पता चल जाएगा। ये पहला अगर समझ लिया ना अच्छे तरीके से तो आगे वाले तकरीबन तकरीबन आपको अंदाज़ा लग जाएगा किस तरह हमने करना है। इसमें याद रखिएगा हमारे पास दो चीज़ें होती हैं, एक तो हमारे पास एनालाइट होता है, एक आपने रेडियो एक्टिव सब्सटेंस डालनी होती है। इसमें याद रखिएगा हमारे पास जो दो चीज़ें हैं, एक हमारे पास होता है एनालाइट, एनालाइट जिसका एनालिसिस करना चाहते हो। एनालाइट नॉन रेडियो एक्टिव होता है, नॉन रेडियो एक्टिव क्या होगा, नॉन रेडियो एक्टिव। और जो चीज़ आपने इसकी पहचान करने के लिए डालनी है, डाइल्यूट करने के लिए डालनी है, वो हमारे पास आइसोटोप होगा, radio isotope. Radioisotope is used, is used, सही है। ये हमारे पास रेडियो आइसोटोप इसमें इस्तेमाल करते हैं और एनालाइट आपका नॉन रेडियो एक्टिव हो गया। बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है। इसी को हम मिला के इसकी डेफिनेशन भी बना लेंगे। इसी को मिला के डायरेक्ट आइसोटॉपिक डाइल्यूशन मेथड की डेफिनेशन बिल्कुल सिंपल सी है, हम इसी से करेंगे। किससे करेंगे? इसी से। हमारे पास एनालाइट नॉन रेडियो एक्टिव होता है, हम रेडियो एक्टिव आइसोटोप का इस्तेमाल करते हैं और इसके अमाउंट का पता लगा लेते हैं। क्या करते हैं? इसके अमाउंट का पता लगा लेते हैं। चलो, the type of analysis, the type of analysis, ये एनालिसिस की ऐसी किस्म है, एनालिसिस इन विच, जिसमें, in which the radio, the analyte is non radioactive, analyte जिसकी आप पहचान करना चाहते हैं, analyte is non radioactive, non radioactive, आपका एनालाइट नॉन रेडियो एक्टिव है and radioactive, radioactive substance is added, radioactive substance, कोई भी रेडियो एक्टिव हम इस्तेमाल कर रहे हैं, substance is used to determine the concentration, to determine मालूम करने के लिए, डिटरमाइन द अमाउंट कर लो, कंसंट्रेशन कर लो, amount of non radioactive isotope, non radioactive analyte, non radioactive analyte. ये सिंपल सी डेफिनेशन है। इसमें क्या बात कही है, ये सिंपल सी बात आप याद रखिएगा। कहते हैं जी हमारे पास जो एनालाइट है जिसकी आप पहचान करना चाहते हो वो नॉन रेडियो एक्टिव है, जबकि आपने यहाँ पर जो चीज़ यूज़ करनी है इसकी पहचान करने के लिए वो क्या होगी, रेडियो एक्टिव आइसोटोप। वो क्या होगा, रेडियो आइसोटोप होगा। भाई सिंपल सी बात याद रखिएगा, हम रेडियो आइसोटोप को यूज़ करेंगे, यूज़ करने के बाद एनालाइट की अमाउंट का पता लगा लेंगे। क्या करेंगे, रेडियो आइसोटोप यूज़ करेंगे, यूज़ करने के बाद एनालाइट की कंसंट्रेशन का या एनालाइट की अमाउंट का पता लगा लेंगे। अब इसका प्रोसीजर चेक कीजिए। मैं सपोज करता हूँ मेरे पास ना, ये मेरे पास एक बीकर है और इसमें एनालाइट का सोल्यूशन है। इसमें क्या है, अब इसको समझते जाइएगा। इसमें सपोज कर लेता हूँ मेरे पास एनालाइट ए है, एनालाइट जिसकी हम पहचान करना चाहते हैं, जिसकी अमाउंट को पता करना चाहते हैं, ये मेरे पास ए है। आपने सबसे पहले क्या काम करना है, इसके अंदर डालना है रेडियो एक्टिव, रेडियो एक्टिव सब्सटेंस डालनी है, मतलब ए स्टार डालना है। मतलब मैं सपोज करता हूँ मैं आयरन का पता लगाना चाहता हूँ, तो आयरन का पता लगाने के लिए मैं यहाँ पे आयरन का रेडियो एक्टिव आइसोटोप इस्तेमाल करूँगा। क्या करूँगा? आयरन का ही रेडियो एक्टिव आइसोटोप इस्तेमाल करूँगा। अब जैसे आप इसको ऐड करोगे, ऐड करने के बाद आपने यहाँ पे कोई ना कोई कैरियर ऐड करना है। सेकंड नंबर पे ऐड कैरियर। देखो ये हमारे पास जो एनालाइट था ये सोल्यूशन की फॉर्म में था। अब आपने ऐसी चीज़ ऐड करनी है जो सोल्यूशन फॉर्म को या तो प्रेसिपिटेट बना दे या कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन बना दे, यानी कोई ऐसी चीज़ ऐड करो जिसकी वजह से आपका एनालाइट इसमें अलग हो जाए। सही है, आपने कैरियर को ऐड किया, ऐड करने के बाद analyte is precipitate out, precipitate out. अब इसको आप ले जाते हैं काउंटिंग यूनिट पे, carry toward counting unit, carry toward, इसको आपने ले जाना है काउंटिंग यूनिट पे, काउंटिंग यूनिट पे। लो जी, ये हमारे पास सारे का सारा तरीक़ेकार है कि आपको जो एग्जामिनर एनालाइट देगा वो नॉन रेडियो एक्टिव होगा। आपने क्या करना है, उसी का रेडियो एक्टिव आइसोटोप लेना है, उसको उठा के, और याद रखिए ये जो रेडियो एक्टिव आइसोटोप लेंगे इसका मैस आपको पता होना चाहिए पहले नंबर पे, क्या पता होना चाहिए, मैस, और सेकंड नंबर पे इसकी एक्टिविटी कितनी है। मैं एक्टिविटी को एस प्राइम से रिप्रेजेंट करूंगा, यहाँ पे किससे रिप्रेजेंट करूंगा, एस प्राइम से। इसकी एक्टिविटी एस प्राइम है और मैस इसका एम प्राइम है। और यहाँ पे जो एनालाइट का मैस है वो एम है, वो क्या है हमारे पास, एम है। और इसकी एक्टिविटी क्योंकि ये नॉन रेडियो एक्टिव है, इसकी एक्टिविटी हमारे पास जीरो होती है। क्या होती है, जीरो होती है। अब हमने इसमें रेडियो एक्टिव एलिमेंट डाला है, डालने के बाद इसकी एक्टिविटी बढ़ जाएगी। क्या होगी, यहाँ पे इसकी एक्टिविटी थोड़ी बहुत बढ़ जाएगी क्योंकि पहले जीरो थी, अब आप इसमें रेडियो एक्टिव एलिमेंट डाल रहे हो। सही है। तो हमारे पास इसका मैस, रेडियो एक्टिव एलिमेंट का मैस आपको पता होना चाहिए और रेडियो एक्टिव एलिमेंट की एक्टिविटी पता होनी चाहिए। एक्टिविटी का मतलब क्या है, ये कितने वक्त में कितनी रेडिएशन को एमिट करता है। अगर तो ये चीज़ें पता है तो आगे हम कैलकुलेशन को स्टार्ट कर सकते हो। देखो मैं यहाँ पे तीन चीज़ें बना लेता हूँ ताकि बात समझ में आ जाए। यहाँ पे आपके पास होगा सैंपल, यहाँ पे क्या होगा, सैंपल। सैंपल के बाद यहाँ पे मैं लिखूँगा मैस, मैस के बाद यहाँ पे लिखूँगा स्पेसिफिक एक्टिविटी, स्पेसिफिक एक्टिविटी। लो जी, यहाँ पे हमारे पास सपोज करता हूँ कि हमारे पास ये एनालाइट के लिए कुछ चीज़ें लिखूँगा। एनालाइट के लिए मैं कहता हूँ ये एनालाइट का जो सैंपल का मैस है इसको रिप्रेजेंट करते हैं ए से, सॉरी जो सैंपल है वो ए है, ए के बाद इसका जो मैस है वो एम है, जिसको हम मालूम करना चाहते हैं। देखो ये मैंने कहा जी सैंपल का मैस क्या है, एम, और इसकी स्पेसिफिक एक्टिविटी ज़ीरो होगी क्योंकि ये नॉन रेडियो एक्टिव है। याद रखिएगा हम इस टेक्निक को जो डायरेक्ट आइसोटोपिक डाइल्यूशन मेथड है इसको इस्तेमाल कर रहे होते हैं नॉन रेडियो एक्टिव आइसोटोप की पहचान करने के लिए, उसकी कितनी अमाउंट है उसकी पहचान करने के लिए। तो यहाँ पे स्पेसिफिक एक्टिविटी क्या होगी, ज़ीरो होगी। अब आपने इसमें रेडियो आइसोटोप डाला है, क्या किया है, इसमें आइसोटोप डाला है, आइसोटोप।
अब आइसोटोप क्योंकि रेडियो एक्टिव है इसलिए इसको मैं प्राइम लगा देता हूँ या स्टार बना देता हूँ, सही। और इसका जो मैस है वो एम प्राइम होगा, जो आप ऐड करोगे ना, मैंने कहा था कि आपने पहले ऐड करने से पहले ना इसका मैस कर लेना होता है। और इसकी जो स्पेसिफिक एक्टिविटी है वो एस प्राइम है, वो क्या है हमारे पास, एस प्राइम। अब जब इन दोनों को मिक्सचर बन जाएगा, देखो आप दोनों को ऐड कर दिए एक ही जगह पे, तो दोनों का क्या बन जाएगा, मिक्सचर बन जाएगा। और जैसे ही मिक्सचर बनेगा तो हमारे पास जो टोटल मैस होगा, ये टोटल मैस कितना होगा, देखो इसका मैस प्लस इसका मैस बन जाएगा, total mass M plus M prime हो जाएगा। और टोटल एक्टिविटी, टोटल एक्टिविटी याद रखिएगा, आप जैसे ही रेडियो एक्टिव एलिमेंट इसके अंदर डालोगे इसकी एक्टिविटी थोड़ी बहुत उस सोल्यूशन की निस्बत कम हो जाएगी। और यहाँ पे मैं सपोज कर लेता हूँ इसकी एक्टिविटी एस हो जाएगी, क्या हो जाएगी, एस, सपोज कर रहा हूँ, सही है। ये सिंपल सी बात आपने याद रखनी है। चलिए मैं साथ में एक वाइट बोर्ड रख लिया है क्योंकि ये इसके नीचे मुकम्मल नहीं होना था प्रोसीजर, बाकी हम सारे का सारा काम यहाँ पे करेंगे। देखो मैंने कहा जी हमारे पास एनालाइट ए है, उसका मास एम है, उसकी स्पेसिफिक एक्टिविटी जीरो है क्योंकि वो नॉन रेडियो एक्टिव है। जो आइसोटॉप आप, आपने उसके अंदर ऐड किया है उसको हमने ए प्राइम से रिप्रेजेंट किया है, उसका मास एम प्राइम है और उसकी स्पेसिफिक एक्टिविटी कितनी रेडिएशन को एमिट करता है वो एस प्राइम है। मैंने दोनों का मिक्सचर जब बना लिया तो उसका मैस क्या होगा, ये वाला मैस प्लस ये वाला मैस ओवरऑल मैस हो जाएगा, और इसकी जो स्पेसिफिक एक्टिविटी है वो एस से हमने रिप्रेजेंट कर दी है। तो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं कैलकुलेशन को मज़ीद। टोटल स्पेसिफिक एक्टिविटी इस साइड पे लिख लो, total specific activity activity before mixing, before mixing यानी मिक्सिंग करने से पहले, मिक्स करने से पहले कितनी स्पेसिफिक एक्टिविटी है, ये चीज़ हमारे पास बराबर होती है total specific activity after mixing, total specific activity, specific activity after mixing, mix करने के बाद हमारे पास कितनी टोटल स्पेसिफिक एक्टिविटी होगी। देखो मिक्स करने के पहले आपकी इस टोटल स्पेसिफिक एक्टिविटी इस चीज़ की आइसोटोप की टोटल स्पेसिफिक एक्टिविटी किस कितनी होगी, एम प्राइम एस प्राइम, कितनी होगी, एम प्राइम एस प्राइम। जैसे ही आप इसको मिक्स कर दोगे, मिक्स करने के बाद हमारे पास मिक्सचर की कितनी होगी, ये वाली टोटल स्पेसिफिक एक्टिविटी किसके बराबर होगी, M prime plus M plus M prime into S. ये हमारे पास टोटल स्पेसिफिक एक्टिविटी होगी, यानी कि आपका जो जितना मैस होगा उतनी स्पेसिफिक एक्टिविटी बढ़ जाएगी, सही है। तो आपके मैस और स्पेसिफिक एक्टिविटी का हासिल ज़रब ये टोटल स्पेसिफिक एक्टिविटी है, और मिक्स करने के बाद हमारे पास टोटल स्पेसिफिक एक्टिविटी इसके बराबर हो जाएगी। असल में आप क्या करना चाहते हैं, यहाँ पे मैस मालूम करना चाहते हैं एम का, ये वाली चीज़ निकालना चाहते हैं। क्या करना चाहते हैं, ये वाली चीज़ निकालना चाहते हो। इस चीज़ को निकालने के लिए आपने बाकी सारी की सारी इसकी री अरेंजमेंट करनी है। मैं इस एस को इस साइड पे देखें मल्टीप्लाई हो रहा है तो इस साइड पे लेके जाऊंगा, क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, M plus एम प्राइम ये हमारे पास बराबर आ जाएगा M prime over S prime, नीचे आ जाएगा एस, सॉरी बिल्कुल सही है, एम प्राइम एस प्राइम नीचे आ जाएगा एस। अब देखिए मैं एम निकालना चाहता हूँ, यहाँ से क्या निकालना चाहता हूँ, सिर्फ और सिर्फ एम निकालना चाहता हूँ। ये वाला एम निकालने के लिए इसको उठा के इस साइड पे ले जाऊँ, इस इस साइड पे जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, एम इस साइड पे जाएगा तो माइनस हो जाएगा। ये क्या बन जाएगा, M prime S prime over S minus M prime minus M prime, और ये हमारे पास बराबर आ जाएगा एम के। इसको थोड़ा सा मैं रीअरेंज कर लेता हूँ, ये बन जाएगा हमारे पास M prime S prime over S minus M prime, यानी इसको उठा के इस साइड पे लिख लिया, इस पूरे को उठा के इस साइड पे लिख लिया। अब देखो हमारे पास माइनस का मतलब क्या होता है कि ये वाली चीज़ इस चीज़ में से माइनस हो रही है, वो एलसीएम वगैरह लेकर आपने हल करना सीखा होगा। ये हमारे पास बन जाएगा M is equal to M prime S prime minus M prime S over S, ये हमारे पास बन गई इक्वेशन। तो यहाँ से एम प्राइम ले लो कांस्टेंट, ये क्या बन जाएगा हमारे पास एम प्राइम, और ये वाली चीज़ हमारे पास बन जाएगी S prime minus S over S, ये वाली चीज़ बन गई है। अगर इसको थोड़ा सा आगे मज़ीद हल करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ तक अनफ है। यहाँ तक क्या है हमारे पास अनफ है। यहाँ पे गौर करोगे ना तो आपको पता चलेगा बाकी सारी चीज़ें इस एम के अलावा बाकी सारी चीज़ें हमें पता होती है। ये हमारे पास mass of radioactive isotope है। एम प्राइम क्या है, mass of radioactive isotope, radioactive isotope, radioactive isotope का मैस है। एस प्राइम क्या है, ये हमने शुरू में मालूम कर ली होती है। एस प्राइम क्या होता है, उसी रेडियो एक्टिव आइसोटोप की स्पेसिफिक एक्टिविटी है, specific activity of activity of radioactive isotope, radioactive isotope. इसके बाद हमारे पास एस है, एस हमारे पास स्पेसिफिक एक्टिविटी है मिक्सचर की, किसकी है, स्पेसिफिक एक्टिविटी ऑफ मिक्सचर, और इसको हम कोई डिटेक्टर यूज़ करके इसकी अमाउंट का भी पता लगा लेते हैं। ये क्या स्पेसिफिक एक्टिविटी ऑफ मिक्सचर। लो जी, ये हमारे पास सारी की सारी चीज़ें आ गई हैं। इसको यूज़ करके आप किसी भी चीज़ का अमाउंट का पता लगा सकते हो। क्या करना है, बाकी सारी वैल्यूज़ यहाँ पुट करो, पुट करने के बाद आपके पास जो मैस था एनालाइट का वो पता चल जाएगा। ये था जी तरीकाकार हमारे पास direct isotopic dilution method. Direct क्यों कहते हैं, क्योंकि आप इसमें डायरेक्ट आइसोटोप को यूज़ करके अमाउंट पता लगा लेते हो। That's why it is known as direct isotopic dilution method. इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं फिर बता दूं, ये याद रखनी है कि आप जो एनालाइट है वो नॉन रेडियो एक्टिव आइसोटोप है, यानी उसमें रेडिएशन एमिट नहीं होती। और जिस चीज़ को आपने उसकी अमाउंट को मालूम करने के लिए इस्तेमाल करना है वो हमेशा रेडियो एक्टिव आइसोटोप होगा। वो क्या होगा? रेडियो एक्टिव आइसोटोप होगा। सही है, आपने उसको उसके अंदर डालना है, डालने के बाद आपने कोई कैरियर डालना है, कैरियर डालने के बाद वहाँ से एनालाइट प्रेसिपिटेट आउट हो जाएगा। उसको आपने किसी ए, कोई भी डिटेक्टर जो कि रेडिएशन को डिटेक्ट कर सकता है, बेशक वो गाइगर मुलर काउंटर हो, तो ये कोई भी चीज़ हो, आपने उसके पास ले जाना है। जैसे रेडिएशन डिटेक्ट हो जाएंगी आपको स्पेसिफिक एक्टिविटी एस मिल जाएगी। एस प्राइम आपको पहले से पता होती है, एम प्राइम मैस जो आपने रेडियो एक्टिव आइसोटोप उसमें ऐड किया है, इसमें रेडियो एक्टिव आइसोटोप उसका मैस आपको पहले से पता होता है। क्या कर सकते हैं आप, एनालाइट का मैस यहाँ से निकाल सकते हैं। यही हमारे पास आज के लेक्चर में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। स्क्रीनशॉट ले लो इसका और इसका भी ले लो एक स्क्रीनशॉट।